कलास इस अपस्ट्रोफी मन अपतक आपको पंक्ट्वेशन के अंदर हर चीज बताया 12 अब अब आपका है फ्स करना इस शौफी कई देखिया अब कर देशतर sí मेरे खिश्यठी पहला प्रफॉस करनावा पहला पहला प्रफॉस करते हो प्रफॉस करते हैं of one or more letter as in contraction of do not of to do not कि वार प्रपुंत कि दून जीशी शब्द को एक शब्द के समुट को हटाने के लिए उप्षण का मतलब हता ह्ताने के लिए यह इस जीश किया जाता है जैसे दून आट टू डून एसे हम लोग जीश करते हैं एपेस्ट्राफी मार्क के साथ वह होता है do not को हमने क्या लिखते है don't do not एक बड़ा शब्द है do not उसको हमने क्या लिख दिया don't दूसरा जो यूज़ होता है इसका वह होता है आपका the अच्छिक एक बड़े आपके अच्छिक क्या अच्छिक का लिखते है इस पंप मिल्ड आप दो हम भी इस एक वातर भी वातर प्रेश को लिख साथ है आपके प्रक्रश्वा नव शूल द। इगल इगल्स फेदर इगल्स फेदर और इन वन मन्थ टाइम आप देखिए दोनों ही एक्जामपल के इन वन मन्थ टाइम एक महिने के समय में मतलब आपका पोजिशन है एक महिने के समय में वो चीज़ होना चीए इगल्स के फेदर में कुछ खास बात होती है वह बता रहा है पीसरा जिसका यूज़ होता है वो है आपका ज़र मार्किंग अफ प्लूरल्स अफ इंडिविचल चरक्टर इंडिविज़ यह इसका अप्लेख्या थेक्ष्या आपका आपको यह क्या बताता है आप क्या करता है एपस्ट्रोफी क्या करेगा टुशो आप बोलो गए यह मार्क का तुझा से देखे आपका लिखते हो एक्जाम्पल की तौर पर क्या लिखते तो लेट अस तो यह क्या है कॉंट्रैक्शन दिखाता है किसी बड़े शब्द को एक दम छोटे फार्म में लाता है कि इनफार्मल फॉर्म में इनफार्मल एजी लेट्स गो इस तरह से होता है आपका एपस्ट्रोफी का यूज़ जैसे कि वुड प्लस नॉट इसको क्या लिखते हैं कि वुड है कि तृट्य क्या हूँ आपका दो सब्द का एक सब्दाने लिए हम लोग इसमय के यूज़ करते हैं ठीक है जब यह एपस्ट्रोफी आपको पाशेशन तिकाता है एपस्ट्रोफी प्लस एस कर स्ट्रोफी प्लस S टू शो पोजिशन जब भी एपिस्ट्रोफी के साथ S लगेगा तो वो आपको पोजिशन सिखा दिखाएगा पोजिशन का मतलब होता है किसी चीज़ को अपने पास रखना करना या बताना ठीक इस तरह से आपका यह है इसके रूल्स है जो रूल्स है वो मैं आपको नेक्स क्लास में बताऊँगा आज की क्लास के लिए तना थैंक यू